Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा और यूनिक सा केबल knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में डाल सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो Fande चाहिए होंगे वो 11 यानी कि 11 के मल्टीपल से होंगे। 11 Fande, 11 Fande, 11 Fande, इसी तरह से यहाँ तक 11 11 Fande लेते हुए जाना है और लास्ट में हमने 7 Fande एक्स्ट्रा रखेंगे डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और 2 Fande एस स्टिच के लिए होंगे। और ये जो डिज़ाइन है ये टोटल 4 रॉ का ही डिज़ाइन है। तो चलिए फ्रेंड बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर 20 Fande लिए हैं, 11 Fande इसके पैटर्न के हिसाब से लिए हैं, प्लस 7 Fande एक्स्ट्रा लिए हैं साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए, और 2 Fande एस स्टिच के लिए लिए हैं। और नीचे से बेस देने के लिए 2 रॉ उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रॉ सीधी साइड। एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। अब 2 Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, पीछे का सेकंड फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला फर्स्ट फंदा पीछे लेकर जाएंगे। अब हम 3 फंदों से 3 Fande बनाएंगे बैक लूप से सीधा बुनते हुए। तो बैक लूप से ये तीनों Fande एक साथ लेंगे और 3 Fande बनाएंगे। ये देखिए 1 एक जाई डालेंगे, 2 फिर से बैक लूप से सीधा बना लेंगे, 3। तो देखिए यहाँ पर हमने 3 फंदों से 3 Fande बना लिए, फिर एक फंदा सीधा, फिर से 2 Fande राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट कर लेंगे, पीछे का सेकंड फंदा आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे और 3 फंदों से 3 Fande बनाएंगे। बैक लूप से 3 फंदों को एक बार बुनेंगे, फिर जाई डालेंगे, फिर से इनको बैक लूप से 3 फंदों का एक फंदा बनाएंगे। तो देखिए फिर से हमारे पास 3 Fande हो गए। धागा आगे करेंगे, 4 Fande उल्टे, 1 2 तीन, चार। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो Fande लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट किए और उसके बाद तीन फंदों से तीन Fande बनाए, एक फंदा सीधा, फिर से दो Fande लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट किए और तीन फंदों से तीन Fande बनाए, चार Fande उल्टे। ये हमारा ग्यारह फंदों का पैटर्न है। देखिए दो, चार, छः, आठ, दस, ग्यारह। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे जितने भी आपके पास Fande होंगे, और लास्ट में हमारे पास आठ Fande बचेंगे। तो फिर से हम दो Fande लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट कर लेंगे इस तरह से। फिर बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे। पहले बैक लूप से एक बार सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे टू, फिर से बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे थ्री, एक फंदा सीधा, फिर से दो Fande लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट कर लेंगे और तीन फंदों से तीन Fande बनाएंगे। बैक लूप से एक बार सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे टू और फिर से सीधा बनाएंगे थ्री। ए स्टिच है, इसको सीधा बुन लेंगे। तो हमारी पहली रॉ कंप्लीट हो चुकी है। दूसरी रॉ है रॉन्ग साइड। इस रॉ में हर बार जो Fande जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे, जाले वाले Fande उल्टे बना लेंगे। एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। सात Fande उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। चार Fande सीधे, एक, दो, तीन, चार। फिर से लास्ट में सात Fande उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। एज स्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे। अब देखिए ये हमारी तीसरी रॉ है और सीधी साइड है। एज स्टिच स्लिप करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो Fande सीधे बुनेंगे, एक, दो, फिर से दो Fande लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा फ्रंट लूप से आगे लाएंगे, आगे वाला एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे और फिर से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे बैक लूप से बुनते हुए, एक बार सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे टू, फिर से सीधा बुनेंगे थ्री, ड्रॉप कर देंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, धागा आगे करेंगे, चार फंदे उल्टे, एक दो तीन चार। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए, फिर तीन फंदों से तीन फंदे बनाए, दो फंदे सीधे, चार फंदे उल्टे। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में हमारे पास आठ फंदे बचेंगे। फिर से दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट कर लेंगे इस तरह से। फिर बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, वन, चाई डालेंगे टू, फिर से सीधा बुनेंगे थ्री, दो फंदे सीधे, एक दो, एज स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। तो तीसरी रो कंप्लीट हो चुकी है। चौथी रो है रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बना लेंगे। सात फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, चार फंदे सीधे, एक दो तीन चार, लास्ट में सात फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एज स्टिच उल्टा बना लेंगे। तो देखिए चौथी रो कंप्लीट हो चुकी है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो एक बार देखिए first row right side as stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट कर लेंगे, बैक लूप से तीन फंदों का एक फंदा बना, तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, एक बार सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे टू, फिर से बैक लूप से सीधा बुन लेंगे थ्री, एक फंदा सेंटर में सीधा, दो फंदे फिर से लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट कर लेंगे और बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, तीन फंदे एक साथ ले लेंगे इस तरह से और एक बार सीधा बुनेंगे, वन, जाई डालेंगे टू, फिर से सीधा बुनेंगे थ्री। धागा आगे, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से इसको रिपीट करेंगे तो एक बार फिर से लास्ट में आठ फंदे हैं, दो फंदे ट्विस्ट कर लेंगे, लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे इनको इस तरह से। फिर बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, सीधा बुनेंगे वन, चाई डालेंगे टू, फिर से सीधा बुनेंगे थ्री, एक फंदा सीधा, फिर से दो Fande लेफ़्ट टू राइट ट्विस्ट कर लेंगे। बैक लूप से तीन फंदों से तीन फंदे बनाएंगे, सीधा बुनेंगे वन, चाई डालेंगे टू और फिर से सीधा बुनेंगे थ्री, लास्ट में स्टिच सीधा बना लेंगे। अब देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रॉ से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार इसकी चार रॉ रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न के साथ। Till then bye bye friend.